फर्स्ट आपको Nusi Maritime academy की वेबसाइट पे जाना है। वहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करने के बाद आप जीपी application form पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सिंपली आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे इस तरह से दिखेगा, लिखा है pre sea training course general purpose rating January twenty twenty two batch for Nusi Maritime Academy Goa. तो यहाँ से आपको सिंपली नीचे जाना है। जो मेन मेन पॉइंट है मैं वो आपको दिखा रहा हूँ। Last date for receiving application form twelfth November दो हज़ार इक्कीस। यहाँ से आपका जो लास्ट डेट है वो ट्वेल्थ नवंबर दो हज़ार इक्कीस है। इसके बाद आपको नीचे चलते हैं। जो आपका एलिजिबिलिटी है वो आपका टेंथ में फोर्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए, और अगर आपने आईटीआई किया है तो आपका उसमें चालीस परसेंट नंबर होना चाहिए, या आपने ट्वेल्थ किया है तो उसमें आपका फोर्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। आपका एज साढ़े सत्रह साल से पच्चीस साल के बीच में होना चाहिए। और मेडिकल फिटनेस की बात करते हैं तो आपका हाइट 158 सेंटीमीटर होना चाहिए और आपकी आई साइट सिक्स बाई सिक्स या आपकी सिक्स बाई नाइन होनी चाहिए। जो कोर्स का ड्यूरेशन है वो सिक्स मंथ का है और आपका जो कोर्स स्टार्ट होगा वो एक जनवरी 2022 से स्टार्ट हो जाएगा। और कंपलसरी विद एप्लीकेशन, एप्लीकेशन के साथ ये चीज़ कंपलसरी है कि आप पासपोर्ट वैलिड अप टू और आफ्टर तीस छः दो हज़ार तेईस। आपका जो पासपोर्ट की वैलिडिटी है वो तीस छः दो हज़ार तेईस के पहले आपका पासपोर्ट की वैलिडिटी एंड नहीं होनी चाहिए। फर्स्ट डोज सर्टिफिकेट बिफोर पंद्रह सितंबर दो हज़ार इक्कीस, आपका जो पहला डोज वैक्सीन का लगा है वो पंद्रह सितंबर से पहले का लगा होना चाहिए। और final certificate of Covid vaccine और फाइनल सर्टिफिकेट भी आपका होना चाहिए कोविड का। अब आते नीचे लिखा pattern of the interview test, उसमें आपका venue for interview test Mumbai और गोवा। आपका जो टेस्ट होगा वो मुंबई या फिर गोवा में होगा। अब हम नीचे आते हैं, देखते हैं, ये आपको पहले ही बता दिया है टेंथ और ट्वेल्थ फोर्टी परसेंट मार्क्स वगैरह। और नीचे आते हैं, आपको ये सब प्रॉपर रीड करना है और इसके बाद आपको फॉर्म को फिलअप करना है। नीचे आते हैं, देखते हैं, यहाँ से आपका जो सिक्स पेज नंबर पे लिखा है show following to eye surgeon format for eye test report. The test report should be on ऑप्ट क्या लिखा है, ophthalmologist eye surgeon letter head. तो आपको ये डॉक्टर जो M B B S doctor होगा उसके पास आपको इस, इस फॉर्म को लेके जाना है। ये लिखा है on doctors letter head candidate S P size photograph with signature across and doctor stamp stamp. यहाँ पे डॉक्टर आपकी फ़ोटो के ऊपर डॉक्टर स्टैम्प लगाएगा, वहाँ पे आपका पूरा ये मेडिकल का रिपोर्ट होना चाहिए, आपका फुल नेम, पासपोर्ट नंबर यहाँ पे सब फिलअप किया जाएगा, आपका वहाँ से एक रिपोर्ट बनेगा, उसमें आपका हर प्रकार का। यहाँ पे लिखा on doctors letter head doctor stamp and signature this is format. तो यहाँ पे आपका प्लेस रहेगा, डॉक्टर का डेट रहेगा और डॉक्टर यहाँ पे अपना स्टैम्प और सिग्नेचर करेगा, स्टैम्प लगाएगा, सिग्नेचर करेगा। लिखा है so following to general physician, तो आपका बी एम आई रिपोर्ट यहाँ पे होगा, यहाँ पे वही सेम है, आपका फुल नेम और वो आपको डॉक्टर स्टैम्प लगा के देगा। यहाँ पे डॉक्टर का प्लेस रहेगा, डेट रहेगा और डॉक्टर का सिग्नेचर रहेगा। तो ये पूरे इंट्रोडक्शन दिए गए हैं, तो आप यहाँ से ये सब रीड कर सकते हैं। अब पेज नंबर जो नाइन है, यहाँ से आपको आ, ये आपका फॉर्म है नाइन टेन इलेवन, ये तीन आपका फॉर्म है। तो यहाँ पे लिखा है सबसे पहले डेट, तो यहाँ पे आपका डेट लिखना है, जिस तारीख को आप फॉर्म को फिल कर रहे हैं और सेंड कर रहे हैं उस, उस डेट को आपको लिखना है। और सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट, आपका यहाँ पे सिग्नेचर होना चाहिए। और यहाँ पे लिखा है step staple a passport size colour photograph, इतने इतने साइज की, प्लीज़ do not paste. आपको यहाँ पे सिर्फ अटैच करना है, आपको पेस्ट नहीं करना है। और यहाँ पे लिखा है sir name as in passport, जो आपका सर नेम है पासपोर्ट में वो यहाँ पे आपको फिल करना है। और given name as in passport, जो आपका नेम है गिवन नेम फर्स्ट नेम, उसको आपको यहाँ पे फिल करना है। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे फिल कर देना है, यहाँ पे मेल पे करना है। और क्वालिफिकेशन की बात करते हैं, जो आपने टेंथ किया है वो आपके इंग्लिश मैथ में क्या अंक है वो आपको यहाँ पे भरना है। ओवरऑल यहाँ पे भर देना है। ट्वेल्थ आपने किया है तो ट्वेल्थ में आपका जो मार्क्स रहा है वो भरना है। आईटीआई या कोई डिग्री किया है तो आपको यहाँ पे भरना है। ये लिखा है your endorse number, आपके पिताजी के बारे में बोला गया है। Father's detail below only if your father is seaman, if not then cancel. अगर आपके पिताजी भी अगर सीमैन रहे हैं तो उनके बारे में यहाँ पे फिल करना है, अगर नहीं रहे तो आपको यहाँ से कुछ नहीं करना है। List of enclosures please state yes और नो, ये सारे सर्टिफिकेट आपको अटैच करने हैं। अगर और इधर आपका जो लिखा है अटैच एस और नो, यहाँ पे आपको एस और नो का क्लिक करना है, जो आप एस जो आप अटैच करेंगे एस लगाना है, तो यहाँ पे पहले लिखा है कॉपी ऑफ टेंथ मार्कशीट, यहाँ पे आपको टेंथ की मार्कशीट कॉपी पेस्ट करना है फॉर्म में। Copy of marksheet for marks and subject in tenth plus two higher, अगर आपके आपके पास ट्वेल्थ की मार्कशीट तो, तो आप वो पेस्ट करेंगे, अगर नहीं है तो आपको यहाँ पे नो भरना है। तो copy of ITI certificate, आप, आपने आईटीआई किया तो उसकी कॉपी को पेस्ट करना है। तो इसी प्रकार से copy of passport on the page, वो आपको पासपोर्ट का भरना है। आई सर्जन सर्टिफिकेट भरना है, बीएमआई सर्टिफिकेट आपको पेस्ट करना है। Copy of COVID nineteen certificate first और फाइनल डोज यस भरना है, क्योंकि वो भी आपके लिए आपको भरना ही है। तो source of information regarding GP rating course please tick. आपको ये जीपी रेटिंग कोर्स जो आपको पता चला है वो कैसे, जो भी आपका है, जैसे आपको एनएमए गोवा से या अदर से कहीं से भी, तो आपको क्लिक करना है। Please put this form and all documents in a strong envelope of approximate size ये, so that the application form and the documents fit properly. Send it by speed, speed post और by courier. Do not email the form. Check delivery with speed post courier. Calls email will not be entertained. ये आपको जो फॉर्म को फिल करना है और इसके बाद आपको इस फॉर्म को बाय कुरियर या बाय पोस्ट, स्पीड पोस्ट के द्वारा आपको सेंड करना है। नीचे ये स्टेटमेंट्स दिए गए हैं तो ये आपको भी पढ़ना है। तो ये लिखा है, I state that the form is filled by me and I understand that if, if my form is not filled up correctly and और required documents are not attached then my form will be rejected. अगर आपने डॉक्यूमेंट्स सही से अटैच नहीं किए हैं या अगर आपके डॉक्यूमेंट्स के में कुछ प्रॉब्लम है तो आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इस प्रकार से आपको ये सब नीचे लिखा है। Name of the candidate capital letter, यहाँ पे अपना नाम भरना है। सिग्नेचर ऑफ बॉक्स ब्लो, यहाँ पे आपका सिग्नेचर और यहाँ पे आपका नेम, पासपोर्ट, पूरा एड्रेस, पिन कोड, ये आपको सब फिलअप करना है। ये आपका लिखा है application form should reach below address on the before twelfth November 2021। ये जो नीचे आपका एड्रेस दिया गया है वो 12 नवंबर से पहले इस जगह पे आपको फॉर्म को पहुंचाना है। तो ये आपका एड्रेस दिया गया है और आपको ईमेल के द्वारा फॉर्म को सेंड नहीं करना है। ये आपका लास्ट में एप्लीकेशन, एप्लीकेंट सिग्नेचर, आपका यहाँ पे सिग्नेचर होगा, यहाँ पे आपका डेट फिलअप होगा और ये फीस का तो आपको पता ही है।
एक लाख पचास हज़ार और यूनिफॉर्म फीस आपका अठारह हज़ार रुपये और कॉटन मनी दो हज़ार रुपये, आपका total one point seven zero एक लाख सत्तर हज़ार रुपये लगेगा। तो यही था, इसके बारे में पूरा कुछ बता दिया है। अगर कुछ प्रॉब्लम आ रही है, कुछ डाउट आ रहे हैं तो हमारे कमेंट सेक्शन में जाके हमसे आप पूछ सकते हैं। तो thank you so much for watching this video and don't forget to subscribe my channel. Thank you.